a and b respectively the point of local max and local min of the function this ठीक है इसके local max local min है a is the total area of the region bounded by this the x axis and the line x equal to a x equal to b ठीक है तो बच्छो आईए इसको differentiate कर देते है ठीक है तो differentiate किया बच्छो किता आजाएगा 6x square minus 6x minus 12 इसनों बच्छो 6 common लेके किता आ रहा है x square minus x minus 2 बच्छो इसका root अपने को दिग्या कि एक 2 आ रहा है x minus 2 और multiplied by किता आ रहा है x plus 1 ठीक ही आ रहा है तो बच्छो बच्छो function आपको origin से pass होता हो दिख रहा है और origin से pass हो करके x into किता लिखा है 2x square minus 3x minus 12 है न ऐसा आ रहा है इसका graph बनाए origin से pass करेगा एक root negative एक root positive और origin से pass कर रहा है इस तरह से आएगा और बच्छो local maxima है minus 1 पर वो भी दिख रहा है local minima है 2 पर है ऐसा दिख रहा है अब इसने बोला a is the total area bounded by xx बच्छो इसमें बहुत ध्यान रखने वाली बात ही है कि direct integrate मत कर देना minus 1 से लेकर के 2 क्योंकि कुछ part आपका above x axis है x axis बोला है तो आपको खुद देखना पड़ेगा इसका root तो आपका answer actually minus 1 से 0 जहां पर graph above x axis है यह तो positive आ जाएगा तो इसमें कोई दिक्कत नहीं है 2 x cube minus 3 x square minus 12 x पर आप direct integration मतलिक देना minus 1 से लेकर के 2 यह value बच्चो फिर आपको इसमें add करनी पड़ेगी mod लगा के या mod लगा के चलो ठीक जिरो से लेकर के 2 और बच्चो सेम क्यूबिक 2 x cube और फालना धिम खाना डैश डैश डी एक्स और mod कैसे खुल जाएगा गैरेंटेड यह value negative आएगी और mod आप minus sign से खोल लेना बच्चो इसके बाद आप कर लोगे integration बहुत simple है value बहुत simple है बस minus 1 रखना है और आपको 2 रखना है add कर देना है ठीक है मैं आपको बतायता हूँ बच्चो यह value कित्ती आती है बच्चो वेल्यू आती 57 by 2 ठीक है कर लेना आप calculation बच्चो इसको multiply कर देकर पन 4 से 57 इंट्यू 114 आपका answer जाएगा ठीक है clear 114 आपका